एक गीत, सौ अफसाने। रेडियो प्लेबैक इंडिया लेकर आता है हर हफ़्ते हिंदी फ़िल्मों के किसी एक गीत से जुड़े कुछ मज़ेदार किस्से, कुछ रोचक कहानियाँ। एक गीत, सौ अफसाने।
Radio Playback India.
नमस्कार दोस्तों, एक गीत सौ अफसाने की एक और कड़ी के साथ हम फिर हाजिर हैं। विश्वसनीय सूत्रों से प्राप्त जानकारियों और हमारे शोधकर्ताओं के निरंतर खोजबीन से इकट्ठा किए तथ्यों से परिपूर्ण है एक गीत सौ अफसाने की ये श्रृंखला। तो दोस्तों, आज के अंक के लिए हमने चुना है साल उन्नीस सौ तिरपन की फ़िल्म अनारकली का गीत, ये ज़िंदगी उसी की है जो किसी का हो गया। लता मंगेशकर की आवाज़, राजेंद्र कृष्ण के बोल और सी रामचंद्र का संगीत। शुरू शुरू में संगीतकार बसंत प्रकाश इस फ़िल्म के संगीतकार थे। इसके बावजूद बीच में ही संगीतकार क्यों बदलना पड़ा? इस गीत के साथ मुग़ल-ए-आज़म के जब प्यार किया तो डरना क्या गीत की तुलना में कौन सी गलत धारणा आम लोगों में बनी हुई है? प्रस्तुत गीत के साथ फ़िल्म के क्लाइमैक्स सीन तथा मुग़ल-ए-आज़म फ़िल्म के क्लाइमैक्स के बीच कैसा अंतर है? उस्ताद बड़े गुलाम अली खान और पंडित जसराज के बीच इस गीत के संदर्भ में कौन सी दिलचस्प घटना मशहूर है? ये सब कुछ आज के इस अंक में। शोध और आलेख सुजॉय चटर्जी का है और आज इसका वाचन कर रही है शुभ्रा ठाकुर।
एक बार संयोग से पंडित जसराज और उस्ताद बड़े गुलाम अली खान साहब दोनों का अमृतसर जाना हुआ। खान साहब से मिलने पंडित जी गए। दोनों की बैठक शुरू हुई। शास्त्रीय संगीत पर बातचीत आरंभ हुई और दोनों बातचीत में खो गए। तभी अचानक खान साहब बोलते बोलते रुक गए। पंडित जसराज कुछ कहने लगे तो खान साहब ने अपने हाथ के इशारे से उन्हें चुप हो जाने को कहा। खान साहब कुछ सुन रहे थे। उनके कानों में दूर से आती हुई कोई आवाज़ असर कर रही थी। पंडित जसराज ने भी ध्यान से सुनने की कोशिश की और तब उन्हें समझ में आया कि नीचे मोहल्ले के किसी दुकान में बज रहे रेडियो ट्रांजिस्टर पर गाना बज रहा था। ये ज़िंदगी उसी की है जो किसी का हो गया, प्यार ही में खो गया। गाना जैसे ही पूरा हुआ, खान साहब अपनी जगह पर जरा हिले और कहा, कम वक्त कभी बेसुरी नहीं होती। अल्लाह की क्या then है। जी हाँ दोस्तों, ये तारीफ़ लता मंगेशकर की हो रही थी। और आज के हमारे एक गीत सौ अफसाने के केंद्र बिंदु में भी फ़िल्म अनारकली का यही गीत है। ये ज़िंदगी उसी की है जो किसी का हो गया। फिल्मिस्तान के बैनर तले निर्मित उन्नीस सौ तिरपन के फ़िल्म अनारकली के निर्देशक थे नंदलाल जसवंतलाल।
इसके अगले ही साल उन्होंने इस बैनर की एक और मशहूर फ़िल्म नागिन निर्देशित की। उनके फिल्मिस्तान के लिए तीसरी और आखिरी फ़िल्म रही चंपाकली। वापस आते हैं अनारकली पर। जैसा कि सर्वविदित है, अनारकली और सलीम की प्रेम कहानी और उनके बीच दीवार स्वरूप शहंशाह अकबर। बस यही है इस फ़िल्म की कहानी। इस फ़िल्म में इन तीन भूमिकाओं में अभिनय किया बीना राय, प्रदीप कुमार और मुबारक ने। ये दरअसल जाने माने उर्दू नाटककार सैयद इम्तियाज़ अली ताज के 1922 के मशहूर उर्दू नाटक अनारकली का फिल्मी रूपांतरण है, जिसका मंचन स्टेज पर सैकड़ों बार हुआ है। उन्नीस सौ तिरपन की अनारकली फ़िल्म के अलावा 1960 की ब्लॉकबस्टर मुग़ल-ए-आज़म भी इसी नाटक का ही एक और रूपांतरण था। ताज के इस नाटक में नाटकीयता लाने के लिए कई ऐतिहासिक तथ्यों के साथ छेड़छाड़ की गई है, ऐसा कई इतिहासकार बताते हैं। इसलिए अनारकली फ़िल्म के अंत में ये डिस्क्लेमर जोड़ा गया है कि इस फ़िल्म का इतिहास से कोई लेना देना नहीं है। रोचक तथ्य ये भी है कि दोनों ही फ़िल्मों, यानी अनारकली और मुग़ल-ए-आज़म के क्लाइमेक्स भी अलग हैं। एक में अनारकली की मौत हो जाती है तो दूसरे में शहंशाह अकबर उसे सुरंग से निकल जाने का मौका देते हैं। दोस्तों, आप ये सोच रहे होंगे कि अभी तो हमने कहानी शुरू भी नहीं की, फिर सीधे क्लाइमैक्स पर कैसे पहुँच गए, है ना? दरअसल बात ऐसी है कि आज इस फ़िल्म के जिस गीत की हम बात कर रहे हैं, वो फ़िल्म का क्लाइमैक्स गीत है। ये एक आम धारणा है कि अनारकली फ़िल्म के गीत ये ज़िंदगी उसी की है और मुग़ल-ए-आज़म के गीत प्यार किया तो डरना क्या, दोनों फ़िल्मों में एक ही सिचुएशन पर फिल्माए गए हैं। लेकिन ये सच नहीं है। शहंशाह अकबर और रानी जोधाबाई के सुपुत्र हैं शहजादा सलीम। अनारकली का असली नाम है नादिरा। अकबर की नादिरा से पहली मुलाकात अनारबाग में हुई थी, जब वो अपने प्रेमी के आने का इंतज़ार कर रही थी। अकबर उसके सौंदर्य और तहजीब से इतने खुश हुए कि वे उसे इनाम देना चाहते थे, लेकिन नादिरा ने केवल एक अनार मांगा, इसलिए अकबर ने उसे अनारकली नाम दे दिया। और इस तरह नादिरा बन गई अनारकली। अकबर अनारकली से दूसरी बार तब मिले जब वो सलीम को पुनर्जीवित करने में सफल रही, जो काबुल में एक युद्ध में गंभीर रूप से घायल हो गया था। एक बार फिर अकबर उससे प्रसन्न हुए, उसे इनाम देना चाहा, लेकिन उसने फिर ठुकरा दिया। लेकिन तीसरी मुलाकात तक आते आते हालात बदल चुके थे। शहजादा सलीम और अनारकली एक दूसरे से प्यार करने लगे थे।
बादशाह अकबर भले हिंदू और मुसलमान के बीच फासले को कम करने में कामयाब रहे हों, लेकिन ऊंच नीच के फासले को मिटाना उन्हें गवारा ना हुआ। शहजादा एक आम लड़की से शादी करे, ये उन्हें कतई मंजूर नहीं था। लेकिन सलीम और अनारकली भी अपने इरादे के पक्के थे। बात यहाँ तक आ पहुँची कि शाही दरबार में अनारकली अपने प्यार का इजहार करती हुई शराब के नशे में गीत गाने लगी और नृत्य करने लगी। और दोस्तों, यही वो सिचुएशन थी जिस पर मुग़ल-ए-आज़म फ़िल्म का कालजयी गाना आता है, जब प्यार किया तो डरना क्या। फ़िल्म अनारकली में इस जगह पर जो गीत है, वो है, मोहब्बत में ऐसे कदम डगमगाए, जमाना ये समझे कि हम पी के आए। ये गाना भी बेहद मकबूल हुआ था। अनारकली की इस गुस्ताखी पर उसे कैद कर लिया गया। तमाम पड़ावों से गुजरती हुई कहानी अपने अंजाम की ओर पहुँचती जाती है। सलीम और अनारकली को एक दूसरे से अलग करने के लिए शहंशाह अकबर के पास दोनों के लिए मृत्यु दंड के अलावा कोई चारा नहीं है। सलीम विद्रोह करता है और अपने पिता के खिलाफ एक सेना तैयार करके उन्हें युद्ध के लिए ललकारता है। लेकिन युद्ध में वो पराजित होकर अकबर से मृत्यु दंड पाता है। अकबर ये ऐलान करते हैं कि सलीम की मौत की सजा रद्द कर दी जाएगी अगर अनारकली उसकी जगह मौत को कबूल कर ले, जो कहीं छुपी बैठी है। ये खबर अनारकली के कानों तक पहुँचती है। सलीम की जान बचा, वो अपने आप को अकबर के हवाले कर देती है। अनारकली को पता है कि सलीम अपने आखिरी दम तक उसे मरने नहीं देंगे, इसलिए वो एक तरकीब निकालती है। मौत से पहले वो सलीम के साथ कुछ समय बिताने की गुजारिश अकबर से करती है। उसकी गुजारिश मंजूर होती है और इसका फ़ायदा उठाकर अनारकली सलीम को बेहोशी की दवा खिला देती है ताकि उसके मौत के वक्त वो कोई अड़चन पैदा ना कर सके। अनारकली को दीवार में ज़िंदा चुनवा दिए जाने की प्रक्रिया शुरू होती है और अनारकली गा उठती है।
ये ज़िंदगी उसी की है जो किसी का हो गया, प्यार ही में खो गया। ये ज़िंदगी उसी की है।
जैसे जैसे गीत आगे बढ़ता है, उसकी चारों ओर बनाई जा रही उसके मकबरे की ईंट की दीवारें ऊँची होती चली जा रही हैं। ज़िंदगी है बेवफा, लूट प्यार का मज़ा जैसी पंक्ति इस बात की ओर इशारा कर रही है कि उसका अंत करीब है, धड़कनें रुकने जा रही हैं। और इसी बात पर राजेंद्र कृष्ण साहब लिखते हैं, धड़क रहा है दिल तो क्या, दिल की धड़कनें न गिन, फिर कहाँ ये फुर्सतें, फिर कहाँ ये रात दिन। आ रही है ये सदा मस्तियों में डूब जा। सलीम को होश आ जाता है और लड़खड़ाते कदमों से वो अनारकली की बनती कब्र तक पहुँच जाता है, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। उसमें अब वो ताकत नहीं होती कि किसी को रोक सके। अनारकली के गले से निकलती आवाज़ में अलविदा अलविदा से ये गीत पूरा होता है और कब्र पर आखिरी ईंट लग जाती है। चली गई अनारकली। और तभी हेमंत कुमार की आवाज़ में दो पंक्तियाँ सुनाई देती हैं। ए बाद सबा आहिस्ता चल, यहाँ सोई हुई है अनारकली। दृश्य में अनारकली की मजार दिखाई जाती है, जो अब फूलों से सजी हुई है और मजार पर खूबसूरत मकबरा बना हुआ है। इसी दृश्य से फ़िल्म की शुरुआत भी हुई थी और यहीं पर वापस आकर फ़िल्म खत्म होती है। उधर मुग़ल-ए-आज़म फ़िल्म का अंत अलग है। अनारकली आखिरी बार सलीम से मिलकर उसे बेहोशी की दवा पिलाकर वापस आ रही है। सैनिक उसे दीवारों में चुनवा दिए जाने के लिए ले जा रहे हैं। पार्श्व में लता मंगेशकर की आवाज़ गूंज रही है। खुदा निगहबान हो तुम्हारा, धड़कते दिल का पयाम ले लो, तुम्हारी दुनिया से जा रहे हैं। उठो, हमारा सलाम ले लो। और यही गीत है, ये ज़िंदगी उसी की है। गीत का काउंटर पार्ट गीत। अनारकली की रोती बिलखती माँ पागल से हुई जा रही है और तभी उसे याद आता है कि जब उसने अकबर को सलीम के जन्म की खबर सुनाई थी, तब अकबर ने खुश होकर उससे कहा था कि कभी भी कोई एक चीज़ उससे मांग ले, वो इनकार नहीं करेंगे। वो शहंशाह के पास भागती हुई जाती है और उनका वादा याद दिलाते हुए उनसे अपनी बेटी की ज़िंदगी की भीख मांगती है। अकबर को अपने वादे के आगे झुकना पड़ता है, लेकिन अपने देश और जनता के प्रति अपने कर्तव्य से भी पीछे हट पाना उनके लिए संभव नहीं। इसलिए वे एक बीच का रास्ता निकालते हैं। वे इस शर्त पर अनारकली की जान बख्श देने के लिए राज़ी हो जाते हैं कि अनारकली एक गुप्त सुरंग के ज़रिए अपनी माँ के साथ निर्वासन में चली जाए और गुमनामी की ज़िंदगी जिए और सलीम को कभी इसकी भनक भी ना पड़े कि अनारकली ज़िंदा है। अनारकली की माँ को ये शर्त मंजूर है। वो शहंशाह का शुक्रिया अदा करती है और शहंशाह भी, और शहंशाह भी अनारकली के प्रति इस बलिदान के लिए ताउम्र आभारी रहने की बात करते हैं और यहीं पर फ़िल्म समाप्त हो जाती है। इस तरह से उन्नीस सौ तिरपन की फ़िल्म अनारकली और 1960 की फ़िल्म मुग़ल-ए-आज़म के क्लाइमैक्स सीन और क्लाइमैक्स गीत का आपस में ताना बाना बुना हुआ है।
दोस्तों, सुनने में आता है कि फ़िल्म अनारकली के संगीत के लिए सी रामचंद्र से पहले बसंत प्रकाश को चुना गया था और उन्होंने इसके संगीत पर काम भी शुरू कर दिया था। हालाँकि इससे पहले सी रामचंद्र फिल्मिस्तान की दो अन्य फ़िल्मों, नदिया के पार और सरगम में सफल संगीत दे चुके थे। इस फ़िल्म के लिए नवोदित संगीतकार बसंत प्रकाश को चुनने के पीछे का कारण स्पष्ट रूप से तो नहीं बताया जा सकता, लेकिन अनुमान ज़रूर लगाया जा सकता है। सुप्रसिद्ध संगीतकार खेमचंद प्रकाश के भाई बसंत प्रकाश ने उन्नीस सौ इक्यावन में फ़िल्म जयशंकर से बतौर स्वतंत्र संगीतकार अपना फिल्मी सफ़र शुरू किया था और उन्नीस सौ बावन में उन्होंने सलोनी, बदनाम, श्रीमती जी और निशान डंका जैसी फ़िल्मों में संगीत दिया। फ़िल्म बदनाम में लता मंगेशकर के गाए, साजन तुमसे प्यार करूँ मैं, कैसे तुम्हें बतलाऊं, बहुत मशहूर हुआ था। इन तमाम फ़िल्मों के गीतों की मधुरता और उत्कृष्टता और खेमचंद प्रकाश के साथ उनके संबंध को देखकर ही शायद उन्हें फ़िल्म अनारकली मिली होगी। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि उन्हें ये फ़िल्म छोड़नी पड़ी? इस बारे में विश्वस्त जानकारी प्राप्त करने के लिए रेडियो प्लेबैक इंडिया की टीम ने संपर्क किया स्वर्गीय बसंत प्रकाश के सुपुत्र ऋतुराज सिसोदिया से। ऋतुराज जी ने खुले मन से हमें इस बारे में जो जानकारी दी, वो इस प्रकार है। उन्हीं के शब्दों में, जी हाँ ये सच बात है। अनारकली के संगीत को लेकर कुछ विवाद खड़े हुए थे। एक दिन काम के अंतराल के वक्त मेरे पिताजी श्री बसंत प्रकाश फिल्मिस्तान स्टूडियो में आराम कर रहे थे। उस समय निर्देशक नंदलाल जसवंत लाल जी के सहायक उस कमरे में आए और उन पर चीखने लगे। मेरे पिताजी को उस असिस्टेंट के चिल्लाने का तरीका अच्छा नहीं लगा। उन दोनों में बहसा बहसी हुई और उसी वक्त पिताजी फ़िल्म छोड़कर आ गए। लेकिन तब तक पिताजी फ़िल्म का एक गीत रिकॉर्ड कर चुके थे गीता दत्त की आवाज़ में। सी रामचंद्र जी ने आकर फ़िल्म के संगीत का भार स्वीकारा, लेकिन अपनी एक शर्त रख दी कि न केवल फ़िल्म के गाने लता मंगेशकर से गवाए जाएँगे, बल्कि मेरे पिताजी द्वारा संगीतबद्ध गीता दत्त के गाए गीत को भी फ़िल्म से हटवा दिया जाए। शुरू शुरू में उनकी इन शर्तों को फिल्मिस्तान वाले मान तो गए, लेकिन आखिर में गीता दत्त के गाए गीत को फ़िल्म में रख लिया गया और वो गीत था, आ जाने वफा। फ़िल्म अनारकली का ये कालजयी गीत, ये ज़िंदगी उसी की है। उस वर्ष लोकप्रिय रेडियो कार्यक्रम बिनाका गीतमाला के वार्षिक कार्यक्रम का सरताज गीत बना, यानी उस साल का सर्वाधिक लोकप्रिय गीत। आज सत्तर साल बाद भी इस गीत का वही असर, वही मिठास, वही सदाबहार ताजगी बरकरार है। हो सकता है कि मुग़ल-ए-आज़म फ़िल्म को अनारकली फ़िल्म से अधिक सफलता मिली हो, लेकिन जब जब दोनों फ़िल्मों के गीतों की बात चलेगी, तब तब प्यार किया तो डरना क्या गीत को कांटे की टक्कर देगा, ये ज़िंदगी उसी की है, ये गीत।
तो दोस्तों, आज बस इतना ही। अगले सप्ताह फिर किसी गीत से जुड़े किस्सों और अफसानों को लेकर हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।
एक गीत सौ अफसाने।
Radio Playback India.